अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो भाई हीरा निकल के आ गई, जो कि आप लोगों को पता ही है कि पिटारा के लिए कर रही है साजिश, ठीक है। अब आने वाला है बहुत बड़ा घमासान और पिटारा को वो बदनाम करेंगी। पीछे से प्लानिंग प्लॉटिंग ये हो चुकी है और हीरा के आ जाना वाईटी पे फिर से इस चीज़ का सबूत है कि लोग सब जने ना पिटारा का ट्रिप ख़राब करना चाहते हैं। देखो पिटारा जैसे ही ट्रिप पे जाने की प्लानिंग वगैरह करती है ना, तो कोई ना कोई निकल के आ जाता है। पिछली बार भी यही हुआ था, उसने गांव में अपने अच्छे अच्छे बेचारी मज़े कर रही थी, ठीक है, शादी में एंजॉय कर रही थी और हीरा आके इधर बैठ गई थी। कभी वो तारीख पकड़ने जाती है तो हीरा घर दिखा देती है, तो कभी क्या तो कभी क्या। तो ये हीरा को भी सुकून नहीं है। वैसे आप लोगों को मैं एक बात याद दिला दूं कि ये सारी बातें बोल कौन रहा है? थूकी हुई सपोर्टर, ठीक है, थूके हुए सपोर्टर बोल रहे हैं। जिन लोगों को पिटारा ने थूक दिए, डिसऑन कर दिए, बेइज्जत करके निकाल दिए और पीठ पीछे इन लोगों ने उसको जेड भी बोली है ये औरत ने, फिर भी बैठ के उसको चाट रही है और ये सारी बातें वो बोल रही है कि हीरा ऐसे प्लानिंग के थ्रू आई है, प्लानिंग के मुताबिक आई है और उसका ट्रिप ख़राब करना चाहते हैं। जैसे पता नहीं कहाँ की महारानी है वो कि उसका ट्रिप ख़राब करना चाहते हैं। उसने वन मिलियन का ड्रामा करी, तब उन लोगों ने ख़राब नहीं किए, इसने मीटअप करी, सारा कुछ करी, तब उन लोग नहीं आया, कोई भी पूरे ख़ानदान में से उसको ये सारा कुछ ख़राब करने नहीं आया। लेकिन हाँ, वो ट्रिप पे जा रही है ना तो ख़राब करने के लिए आ गए। पिछली बार भी याद है ना, दुबई गए हुए थे, वो टाइम पे भी हीरा ने कुछ की थी, फिर वो वहाँ से मैसेज दे रहा था कि हमारे आए तलक के शांत रहो। ये सारी बातें इन लोगों ने की है। अब मुझे ये नहीं समझ आती है कि पिछली बार भी इन लोगों ने हीरा की खूब बैंड बजाई थी, हीरा को खूब बेइज्जत किया था। उसके बाद में जब हीरा की शादी थी या शादी, हाँ शादी थी मेरे ख्याल से, तो कराची में हीरा को इसने शॉपिंग वगैरह करवाई थी, ये बात लीक हुई थी। तो मेरे नहीं समझ आती है कि इन लोग पीछे से मिले हुए हैं, ठीक है, शॉपिंगें करवाते हैं, दावतें वगैरह होती है, ब्लॉगिंग नहीं होती है वो दिन, कैमरे में एक दूसरे के नहीं लिया जाता है। लेकिन यहाँ पे आके वाईटी पे ये जताया जाता है कि ये लोग तो उसके दुश्मन हैं और ये लोग उसका ट्रिप ख़राब कर रहे हैं, ये लोग उसकी खुशियों पे पानी फेरने आ जाते हैं।
तो ये बात कुछ समझ नहीं आती है मेरे। अच्छा, इतना ज़्यादा ये औरत एक्सपोज हो चुकी है कि मैं बोलती हूँ ना कि जिनकी आंखें नहीं खुलनी थी ना उनकी भी आंखें खुल गई है, लेकिन ये एक दो जो पैरों से उसके टांगों से लटकी पड़ी है ना, हम तुझे ही सपोर्ट करेंगे, हम तुझे भले ही पीठ पीछे जेड बोलेंगे लेकिन आगे से हम तुझे सपोर्ट करेंगे। अरे लानतियों बेगैर तो बस कर दो, इतना जलील मैं बोलती हूँ, तुम्हारे माँ बाप तुमको अगर घर से जलील करके निकालते ना तो तुम लोग इतनी नाक लगाते कि तुम लोग दोबारा अपने माँ बाप के दरवाजे नहीं चढ़ते। लेकिन यहाँ देखो कि पिटारा का पैर छोड़ने को तैयार नहीं है, उसकी टांगों से लटके हुए हो तुम लोग, बोलने के लिए भी शर्म आती है। अब तुम लोगों के ऊपर पहली बात भरोसा करता कौन है, विश्वास करता कौन है? कुछ गिने चुने लोग बस। पिटारा ने खुद आके तुम लोगों की सच्चाई लोगों को बता के चले गई, तुम्हारे ऊपर मुंह पे कालिक पोंछ के चले गई। उसके बाद में ये सब बैठ के बातें करना तुम लोगों को शर्म नहीं आती है? शर्म करो। देख लो, पिछली बार भी ये हीरा ने पिटारा ने खूब कंट्रोवर्सी की है। उसके बाद में पता चला कि हीरा की शादी में इसने कुछ हेल्प भी की थी, हेल्प मीन्स गिफ्ट भी भेजी थी। फिर वो आई थी तो उसको शॉपिंग भी करवाई थी कराची से, फिर उसकी दावत वगैरह भी हुई थी, सारा कुछ तो होता है। जब ये शादी थी यहाँ पे, अभी मेरे ख्याल से जो झाड़ू वाली चुड़ैल की शादी हुई है, वो शादी में भी हीरा शामिल थी, मैंने तो सुनी हूँ। फिर तुम लोग किस चीज़ के लिए पीछे पड़ जाते हो किसी के भी? कि यही सारी हरकतों की वजह से पिटारा ने तुम लोगों के मुंह पे चमाट मार के तुम लोगों को निकाल दी कि जाओ यहाँ से, दफा हो जाओ, मेरा खून मत पियो, निकल जाओ। ये एक दो औरतें हैं, ये सुधरने का नाम ही नहीं ले रही है। जब पिटारा ने बोल दिए कि मैं कुछ भी करती हूँ या मेरे रिश्तेदारों में से कोई कुछ भी करता है तो भी तुम लोग मेरे पीछे लग जाते हो, कुछ भी करो तो तुम लोग राजी नहीं रहते हो, किसी को बुलाओ तो भी राजी नहीं रहते हो, नहीं बुलाओ तो भी राजी नहीं रहते हो, तो मुझे जीने दो। इस, इस तरह से उसको तुम लोगों ने तराज दिए हुए थे और अभी फिर से तुम वही कर रहे हो। ठीक है, वो हीरा आई है किसी की लाइफ में दो मिनट के लिए, उसने किसी का भी जिक्र नहीं की, सिर्फ और सिर्फ वो आई है और जो भी लाइफ में तमाशा चल रहा था उसके ऊपर उसने अपने दो लफ्ज़ बोली है और बोली है कि सब जने अपना अपना काम करो, मतलब कोई कंट्रोवर्सी को लेके उसने कोई बात नहीं की। हाँ, उसने इतना ज़रूर बोली है कि ये वहाँ वाले कर रहे हैं, मतलब कि सपोर्टर जो थे ना वो लोग ये सारे काम करते थे, जैसे कि आग लगाने वाले काम। बस उसने इतना सी बोल के गई है, उसके ऊपर सबके धड़ाधड़ धड़ाधड़ वीडियो आ गए। अरे भाई तुम्हारी यही हरकतों की वजह से तो पिटारा ने तुम लोगों को इतना बेइज्जत की, क्यों नहीं समझ रहे हो? अगर के वो कोई हार्म पहुंचाएंगी पिटारा को या उसके लिए कुछ करेंगी तो पिटारा के मुंह में हाथी के मतलब हाथी जितनी जबान है तो वो बोल लेंगी खुद ही। तुम लोग ज़्यादा है ना अम्मा मत बनो, बहुत ज़्यादा तुम लोगों ने ना अम्मागिरी की है, फिर तुम लोगों की खूब बेइज्जती हुई, तुम्हारा मुंह काला करके पिटारा ने गधे पे बिठा के पूरी वाइटी पे घुमाई। अरे रे रे बड़ा मजा आया था वैसे। लेकिन हाँ तुम लोग भी सुधरने को तैयार नहीं रहते ना, डॉलर कैसे बनेंगे, चाटोगे नहीं तो, बेशरम कहीं के। वैसे एक बात का ब्लेम और इसकी अम्मा पे लगाया जा रहा है, पिटारा की अम्मा पे, कि आसमान वाले चैनल पे वो बड़ी मतलब ये जो इसने आ, वो डाली है ना वीडियो जिसके अंदर ये बोल रही है कि आपने मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी, पता नहीं क्या डायलॉग मारी है इसने गाड़ी में बैठ के जो एक्टिंग कर रही थी, टी वाली एक्टिंग कर रही थी, तो उसकी तारीफ़ में फिर इन लोगों ने इतनी तारीफ़ इतनी तारीफ़, अल्लाह मैं तो बोलती हूँ ना कि इतना क्या कौन सा चेक मिल रहा है, हैं ऐसा क्या मिल रहा है तुम लोगों को, इतना चाट रहे हो। फिर उस तारीफ को करते हुए ये बोला जा रहा है कि उसके अंदर बहुत टैलेंट है, वो बहुत अच्छी एक्टिंग करती है। वही तो मैं बोल रही हूँ ना कि वो एक्टर है, वो कोई रियलिटी नहीं दिखाई है अपनी, शुरू से उसने सिर्फ और सिर्फ एक्टिंग की है और ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाई है। यही तो मैं भी शुरू से बोल रही हूँ। और अब देखो तुम लोग भी उसकी एक्टिंग की तारीफ कर रहे हो, है ना। तो तुम लोगों ने उसकी एक्टिंग की तारीफ करते हुए बोले कि वो वहाँ पे भी बहुत अच्छा काम कर रही थी आसमान पे, तो वहाँ पे उसको कभी रिश्तेदार आके रोक दिए तो कभी अम्मा ने आके रोक दी कि नहीं नहीं तुम बंद करो, ये चैनल बंद करो, यहाँ पे काम मत करो। तो अरे दोगलो एक बात समझो, सुनो तुम लोग कि अम्मा ने क्यों रोकी, अम्मा के रोकने का रीज़न क्या था। वो कभी अम्मा की चारपाई की कहानी, तो कभी रुबीना की कहानी, तो कभी किसकी, तो कभी किसकी कहानियाँ बोल बोल के खानदान वालों को ब्लैकमेल कर रही थी। तो जाहिर सी बात है अम्मा रोकेंगी ना, ऐसे तो अम्मा ब्लॉगिंग के लिए तो नहीं रोकती है, ऐसे कोई चीज़ के लिए नहीं रोकती है। अगर वो चीज़ के लिए अम्मा ने रोकी है तो उसके पीछे कोई रीज़न होगा ना। एक काम करो, तुम्हें बड़ा मज़ा आ रहा था ना वो सारी कहानियों में, वो एक्टिंग में, तो एक काम करो तुम भी है ना अपने खानदान वालों की ना कहानी बताओ आईटी पे आके।
ये जो थूके हुए सपोर्टर है, ये जो बैठ के बड़ी हिमायत कर रहे हैं, तो इनका भी बैकग्राउंड तो कुछ अच्छा तो है नहीं, इनका बैकग्राउंड क्या है वो भी हमें पता है। तो तुम लोग है ना अपनी अपनी कहानियाँ ना आके वैसे ही एक्टिंग करके सारी कहानियाँ बताओ, तो फिर हम देखें कि तुम लोग कितना सपोर्ट करते हो। तुम लोग तो सर पे दुपट्टा लेते हो, सीना छुपाते हो, अबाया पहन लेते हो, ये सारा कुछ करते हो, और वो जो गंद करती है उसके लिए तुम लोग उसको सपोर्ट करते हो, तो इसके लिए तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए।
और एक ये नया कट्टा खुल गया भाई। पहले तो case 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 के नाम पे लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा था, लोगों को बोला जा रहा था कि केस हो रहा है तो ये अंदर चले जाएगा तो इसका चैनल छिन जाएगा, तो बत्तीस चैनल और छत्तीस चैनल उड़ेंगे, उनको उठा उठा के लाया जाएगा, जो बाहर है पाकिस्तान के बाहर है उनको उठा उठा के लाया जाएगा और ख़ानदान वालों में सबको अंदर करवाया जाएगा। और अब जाके डेढ़ साल के बाद में जब पिटारा ने अच्छे खासे लोगों से पैसे वगैरह ऐंठ ली, फंड वगैरह ऐंठ ली, लोगों को चू बना ली है, उसके बाद में जाके अब क्या बोला जा रहा है कि पिटारा की अम्मी ने मना की ना तो इसके लिए उसके ऊपर केस नहीं हुआ, किसी के ऊपर भी इसलिए केस नहीं हुआ। तो तालियां बजाओ भाई, बहुत अच्छा बेवकूफ़ बनाई ये बोल के कि पिटारा की अम्मी ने मना की तो पिटारा सुन ली। अरे भाई पिटारा कब सुनती है अपनी माँ की? हाँ, उसकी माँ बर्तन खरीदने मना करती है तो वो अपने सपोर्टरों से अम्मा को ट्रोल करवाती है। अम्मा बोलती है एक मिनट का वीडियो बना के डाल दो और सारे किस्से कहानियाँ ख़त्म करो, कंट्रोवर्सी ख़त्म करो। तो सलमा तो डाल देती है वीडियो बना के, कम्युनिटी भी लगा देती है, लेकिन पिटारा पिटारा ने आज तक के नहीं डाली भाई वो वाला वीडियो। अम्मा के कहने पे पिटारा ने सुन ली। वाह, तालियां होनी चाहिए भाई, इतना बड़ा झूठ, इतना बड़ा फ्रॉड। अरे पिटारा, जब तुझे पता है कि तू केस करेंगी तो उल्टा तू ही फंसेंगी, उल्टा तू ही अंदर जाएंगी, तेरा हस्बैंड अंदर जाएगा, तेरा चैनल अंदर जाएगा, तो केस तो तू कोई हालत में नहीं कर सकती है। तो हर बात में अम्मी को यूज़ करना, अम्मी को गंदा करना, ये चीज़ तो ना तू छोड़ दे। और अम्मा कितनी अच्छी है वो भी हमें पता है। जब सलमा की डिलीवरी थी तो ये औरत चाहती तो वहाँ पे रुक सकती थी, क्योंकि वहाँ पे तो कोई भी नहीं था सलमा के साथ। जब डिलीवरी थी तो वो जो सऊदी में चाची रहती है वो भी पाकिस्तान में थी, कि चलो इंसान सोचे कि वहाँ पे कम से कम चाची तो है तो वही थोड़ा बहुत संभाल लेंगी, लेकिन वो चाची भी वो टाइम पे पाकिस्तान में थी, एक बंदा उसके पास में नहीं था। और ये अम्मा ने बिना फिक्र सलमा को छोड़ के ये पाकिस्तान आ गई थी डिलीवरी के टाइम पे। इसके बच्चों को इतना गंदा किया गया सलमा के, और नैना को इतना ट्रोल किया गया, इतनी गालियां खिलवाई गई, उसके हस्बैंड को वहाँ पे बुला के उसका इतना उसके साथ में बुरा सलूक किया गया, जो कि उसने वीडियो बना के डाला था। वो वीडियो अभी भी मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, आप लोग जाके देख सकते हो। तो इतना सब के साथ में पिटारा ने गैर कानूनी तरीके से रिश्वत उश्वत खिला के करी, तब अम्मा ने नहीं रोकी। अब अम्मा ने रोक दी कि नहीं नहीं केस नहीं करना। वाह, और पिटारा ने सुन भी ली। बहुत अच्छा जोग है नहीं। और चलो ठीक है कि सलमा को अम्मा ने बचा भी ली होंगी, बाद में याद आ गया होगा कि मैंने इसको भी पैदा की हूँ। लेकिन ये जो नैना है, रुबीना है, डीडी है इन सबको अम्मा ने कैसे बचा ली भाई, asgar को कैसे बचा ली? asgar से तो इतनी नफरत करती है अम्मा कि asgar को बोली थी पिछली बार गई थी तो मेरे सामने मत आना, और वो नहीं आया था। जितने दिन भी अम्मा वहाँ पे थी ना तो वो सामने नहीं आया था। इस बार गई है तो ऐसा कोई डिमांड नहीं रखी है कि मेरे सामने नहीं आना, सामने बैठती है उसके। तो asgar को कैसे बचा ली? मतलब सोचने वाली बात है ना कि अम्मा अचानक से सुधर गई, इतना प्यार करने लग गई नैना के लिए। जो इतनी गंदी वीडियो अम्मा ने बनाई थी कि नैना ने ये सारा फसाद डाली है, दोनों बहनों को नैना ने लड़वाई है, नैना ने ये सारा कुछ की है, नैना ने मेरी बेटी को भड़काई है, उसने उसको पागल कर दी है, इतना सारा उसके ऊपर ब्लेम डाली है। और नैना ने भी क्या क्या बयानात दी अपनी नानी के लिए, वो भी हमें बहुत अच्छे से पता है कि नानी उसकी कितनी बड़ी दुश्मन बनी हुई थी। उसके बाद में फिर अचानक से प्यार उभर गया, नानी ने बोली ना ना ना, नैना के ऊपर केस नहीं होना। अरे भाई किसको बेवकूफ़ बना रहे हो? पिटारा को जो अच्छा लगता है ना वो वो करती है, अपने दिल की करती है, वो ना अम्मा की सुनती है, ना इज्जत का सोचती है, ना रिश्तों का सोचती है। इसने सारा कुछ आ, पता नहीं आ, लोगों को हायर करके, फिर रिश्वत वगैरह खिला के, गुंडे हायर करके, ये सारा कुछ करके लोगों को डराई धमकाई दिखाई कि हाँ देखो जो तुम लोग मेरे को भर भर के पैसे भेज रहे हैं ना तो मैं केस कर रही हूँ। ये सारा कुछ करके लोगों को बेवकूफ़ बनाई उसने। और उसके बाद में क्या हुआ, अब आके ये बोल दिया गया कि अम्मा ने मना कर दिए। याद है आप लोगों को पिछले साल की बात है, अम्मा को ट्रोल करवा रही थी तो अम्मा ने फिर रो रो के वीडियो बनाई थी, पिटारा बोलो ना मैं ठीक हूँ, पिटारा बोलो ना, पिटारा क्यों मुझे गालियाँ खिलवा रही हो। ये वो औरत है, ये अपनी माँ को तक के नहीं छोड़ी, ये अपनी माँ की सुनेगी। अगर इतनी फर्मा बरदार होती ना तो ये कभी माँ बाप का नाम ही नहीं डूबने देती। इसने क्या की है अपने बाप का नाम जो इतना ज़्यादा रिस्पेक्टफुल नाम है वो अपने नाम के आगे लगा के और फिर ऐसे ऐसे काम किए कि इसके बाप का नाम डूब गया है। आज इसका बाप दुनिया में होता ना तो इससे एक रिश्ता नहीं रखता, क्योंकि हमने सुने हैं कि वो इज्जतदार आदमी था, तो वो क्या रिश्ता रखता, आप लोग बताओ। इसने कौन सा अपने माँ बाप की इज्जत रखी है जो ये अभी अपनी माँ की बात सुन ली। अरे बस कर दो, बेवकूफ़ बनाना बंद करो, लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाते हो, फिर बातों को कैसे घुमाना है, कैसे झूठ बोलना है, ये सारी चीज़ें ना तुम लोगों से ज़्यादा है ना अच्छा कोई नहीं कर सकता। और हम लोग बहुत अच्छे से तुम लोगों को जानते हैं, तो हम लोगों को बेवकूफ़ बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पिछले साल अम्मा गई थी, इसको हर पल अम्मा याद आती थी। क्यों? क्योंकि अम्मा को वापस बुलाना था।
क्योंकि अम्मा को नौकरानी बना के रखना था। हर पल इसको अम्मा याद आती है। इस बार इसने खुद ने भेजी है, क्यों? क्योंकि इसको ट्रिप पे जाना था, अम्मा को तो लेके जाएंगी नहीं, इतनी इसकी औकात नहीं है, तो इसको अब अम्मा याद नहीं आती है, बिल्कुल भी याद नहीं आती है। देखा आप लोगों ने, सेलिब्रेट के टाइम पे अम्मा याद आई? वन मिलियन का सेलिब्रेट कर रही थी तो अम्मा याद आई? कोई बर्थडे में अम्मा याद आई? नहीं आई ना। मीटअप इसने पहला रखी तो अम्मा याद आई? नहीं आई। हर एक फंक्शन, हर एक अय्याशियाँ करती है, कहीं पे इसको अम्मा याद नहीं आती। अब बस इसको वही टाइम पे अम्मा याद आ रही थी जब इसको नौकरानी बनाना था। अब इसको घूमने जाना है तो इसको अम्मा याद नहीं आ रही है। जब ये ट्रिप पे से वापस आ जाएंगी ना, फिर इसको अम्मा की याद सताने लगेंगी, फिर बोलेंगी मैं अकेली हूँ, एक अम्मा थी जो मेरा सहारा थी, वो मेरी दुनिया है, वो मेरा दिल है, मेरा फेफड़ा है, मेरा गुर्दा है, मेरा कलेजा है, सब है। अभी अम्मा कुछ भी नहीं है। जब ये घूम फिर के आ जाएंगी, नौकरानी की ज़रूरत होएगी ना, फिर अम्मा याद आ जाएंगी। अरे बस कर दो, क्या तुम लोग भी बेवकूफ़ बनते हैं और ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाते हो। तो थोड़ा सी ना खुदा का खौफ करो और है ना ये झूठी बातें करना बंद कर दो। ऊपर वाला सब देख रहा है। इतने तो जलील हो गए, इतने तो एक्सपोज हो गए, और कितना जलील होने का शौक है तुम लोगों को भी। और जो जो बातें मैंने बोली हूँ ना, ये सारी बातें आप लोग देख लेना, सच्ची साबित होगी। ये खुद सच्ची साबित करके दिखाएंगी पिटारा, कैसे इसको अम्मा की याद आती है, कैसे कैसे ड्रामे करती है, ये सारा कुछ आप लोग देख लेना। और ये केस के बारे में भी याद है ना, मैंने आप लोगों को यही सारी कोई बातें पहले ही बता दी थी कि बाद में ये किसी ना किसी का नाम डाल देंगी, कोई ना कोई रीज़न दे देंगी और फिर बोल देंगी केस नहीं हुई। देख लो, वो सारी बातें मेरी सच्ची साबित हो गई ना, आगे भी सारी बातें सच्ची साबित होगी। आए बड़े केस करने वाले, मतलब के गुनाह भी खुद ही करेंगी, केस भी खुद ही करेंगी। असगर भाई ने तो भाई ओपन चैलेंज दिए थे, जाओ केस करो ना, फिर मैं जो चीज़ें रखूँगा ना तो फिर देखेंगे कि कौन कहाँ जाता है। उनकी बातें सच्ची साबित हुई। जूता मारे थे ना असगर भाई ने, कैसे रो रही थी जाके। अगर ये गलती में नहीं थी तो वो जो वॉइसें लीक हुई थी असगर भाई की और इसकी, तो वो उसके अंदर रो रही क्यों थी ये? इसको तो चाहिए था कि ये चढ़ जाती, गालियाँ देती, धमकियाँ देती, लेकिन ये रो रही थी, ये गिर गिरा रही थी। तो कौन सही है कौन गलत है वो तो हम पहले दिन से ही जान गए। बस कुछ जो बेवकूफ़ लोग हैं ना, वो ट्रक की बत्ती के पीछे ये लगाती है और वो लोग लग जाते हैं। पता नहीं इनके अंदर दिमाग है भी कि नहीं। और ये बात भी बहुत ज़्यादा उठ रही है कि अम्मी ने दोनों बहनों की सुलह करा दी है, इसके लिए अम्मी केस नहीं करने दे रही है, इसके लिए सपोर्टरों को भी इसने डिसऑन किए। तो भाई मेरे को तो कोई लेना देना नहीं है, अगर सुलह हुई है नहीं हुई है।
जो भी है यार, जो भी मैं बोलती हूँ ना दोनों के लिए, इसकी अम्मा के लिए और सलमा के लिए जो भी बेहतर है ना वो करे लोग। हम तो भाई खाली प्यार करते हैं सलमा से और कुछ भी नहीं। अगर वो अपनी लाइफ के लिए कुछ अच्छा कर रही है, अगर के झुकने से या सुलह करने से उसके बच्चों पे बात नहीं होती है, उसको हार्म नहीं पहुंचाया जाता है और वो सुलह करती है, तो इसमें क्या बुराई है। माँ बाप है ना औलाद के लिए कुछ भी करते हैं, तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है। बाकी हाँ, उस तरह से सुलह होगी कि जैसे आना जाना मिलना जुलना, तो फिर तो सभी का दिल टूटेगा। खैर जो भी होगा वाईटी पे आ ही जाएगा। आप लोगों को पता है ना, कोई बात छुपती तो है नहीं, सबूत आ ही जाते हैं। और मैं बोलूँगी सलमा को यहाँ से कि अगर सुलह हुई है ना तो बिंदास आके बताओ। जो तुमसे प्यार करते हैं ना वो समझेंगे और तुम्हारे को सपोर्ट करेंगे, तुमसे प्यार करेंगे, क्योंकि सच है ना भले कड़वा हो लेकिन सच में पावर होती है, और झूठ है ना कितना भी मीठा हो लेकिन झूठ झूठ होता है, लोगों का दिल टूट जाता है। तो आके जरूर बताओ अगर सुलह हुई है, और नहीं हुई है ना तो फिर तुम्हारी मर्जी है, तुम करो नहीं करो, हम तुम्हारे को प्यार करते थे करते हैं, और अगर सच के साथ में खड़ी हो तो हम हमेशा प्यार करते रहेंगे। बाकी जिस तरह से देखो असगर भाई आके कम्युनिटियां लगा के मुंह तोड़ जवाब देते हैं, चैलेंज कर देते हैं, कभी कभार धमकी भी दे देते हैं इनडायरेक्टली, तो वो सब चीज़ें देख के मुझे तो नहीं लगता है कि सुलह हुई है। लेकिन फिर भी अगर होती भी है तो मेरा नहीं ख्याल कि हमें इसके ऊपर नाराज़ होना चाहिए। तो आप लोगों को क्या लगता है, क्या सुलह हुई है? मुझे तो नहीं लगता है, और अगर देखेंगे जो भी होता है, क्योंकि असगर भाई के रिएक्शन से एक्शन से नहीं लगता है सुलह हुई है। आप लोगों की क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताना। तो चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।